फेस पर ग्लो लाने के लिए चेहरे का कालापन, दाग धब्बे और स्किन पर यदि बहुत ज़्यादा वाइट हेड्स हो गए हैं, स्किन बहुत ज़्यादा डल हो गई है, चेहरे पर ग्लो नहीं है, स्किन बहुत ज़्यादा बेजान लग रही है, तो आपको क्या करना है, आपको लेना है एक चम्मच ग्रेम फ्लोर बेसन। बेसन हमारी स्किन से जो मेल हो जाता है, हमारी स्किन पर डेड सेल्स होते हैं, उनको रिमूव करता है, चेहरे को एक्सफोलिएट करता है, हमारे फेस पर जो भी मेल कालापन होता है उसको दूर कर देता है, स्किन को सॉफ्ट बनाता है। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है राइस फ्लोर, चावल का आटा।
बढ़िया तुम तो
चावल का आटा नेचुरल स्क्रब का वर्क करता है और स्किन से जो भी डेड सेल्स होते हैं, चेहरे पर जो भी मेल गंदगी होती है उनको दूर कर देता है। चेहरे पर यदि बहुत ज़्यादा वाइट हेड्स की प्रॉब्लम है तो वाइट हेड्स को एक बार में ही रिमूव कर देता है और स्किन को एकदम सॉफ्ट बना देता है चावल का आटा।
अंकल तो नहीं आ गए?
और स्किन पर यदि समय से पहले झुर्रियाँ आ गई हैं, झाइयाँ आ गई हैं तो उनको भी दूर करता है। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है अम्बा हल्दी। अम्बा हल्दी मैंने एल्प्स गुडनेस के लिए, आप चाहें तो वाइल्ड या कस्तूरी हल्दी ले सकते हैं, कस्तूरी हल्दी। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है दही योगर्ट। दही हमारी स्किन को, जैसे कि हमारी स्किन पर ग्लो नहीं रहता है तो चेहरे पर ग्लो लाता है। स्किन बहुत ज़्यादा बेजान या रूखी सूखी रहती है तो चेहरे पर ग्लो के साथ साथ दाग धब्बों को भी दूर कर देता है। और जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है तो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है दही। दही हमारी स्किन पर यदि बहुत ज़्यादा एंटी एजिंग प्रॉब्लम हो गई है, समय से पहले बहुत ज़्यादा रिंकल फाइन लाइंस दिखने लगे तो उनको भी दूर कर देता है। तो अच्छे से आपको इसको मिक्स कर लेना है। बहुत ही आसानी से आप इसे बनाकर यूज़ कर सकते हैं। और चेहरे को पहले क्या करना है, अच्छे से वॉश कर लेना है। इसके बाद में आपको इसको अप्लाई करते हुए अपने फेस पर अच्छे से अप्लाई कर लेना है और अच्छे से आपको मसाज करना है। तो ये आपकी स्किन पर नेचुरल स्क्रब का वर्क करेगा। चेहरे पर जो भी मेल हो जाता है, स्किन बहुत ज़्यादा डल लग रही है, चेहरे पर यदि बहुत ज़्यादा वाइट हेड्स हो जाते हैं तो स्किन बहुत ज़्यादा बेकार लगने लग जाती है। और यदि धूप से आपकी स्किन पर सन टैनिंग हो गई है तो ये उसको भी दूर कर देता है। तो इसको मेन वुमेन और बच्चे भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि नेचुरल है। तो अच्छे से पूरे फेस पर अप्लाई करके आपको मसाज करना है और बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से आप मसाज करेंगे, जो भी टैनिंग होगी स्किन पर वो भी दूर हो जाएगी। साथ ही साथ जो भी डलनेस होती है वो तो दूर होगी, साथ ही साथ यदि आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ आ गई हैं तो झुर्रियों को भी दूर कर देगा, क्योंकि झुर्रियाँ समय से पहले आ जाती हैं तो आपको क्या करना चाहिए, आप स्किन केयर नहीं करते इसलिए समय से पहले झुर्रियाँ आ जाती हैं। तो आपको क्या करना है, मसाज ज़रूर करना है। मसाज करने से हमारी स्किन पर ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है, जिससे हमारे फेस पर ग्लो आता है। तो थोड़ा-थोड़ा करके अप्लाई करते जाना है और मसाज करना है। जिस तरह से हम फेशियल कराते हैं, स्किन पर स्क्रब लगाते हैं, तो ये मार्केट वाला जो स्क्रब होता है उनमें केमिकल होते हैं, लेकिन ये चावल का आटा नेचुरल है और सभी के किचन में ये इंग्रेडिएंट होते हैं, तो बहुत आसानी से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और आप देखेंगे आपके फेस पर एक बार में ही बहुत अच्छा ग्लो आएगा, चेहरा एकदम साफ और क्लीन हो जाएगा और एकदम सॉफ्ट हो जाएगा, जैसे कि आपने मार्केट से फेशियल या क्लीन अप कराया हो, इस तरह से फेस पर ग्लो आएगा। तो अच्छे से नीचे से ऊपर की ओर इस तरह से मसाज करें, आँखों के आसपास नोज़ पर अच्छे से मसाज करें। कम से कम आपको मसाज करना है 10 से 20 मिनट तक। अच्छे से पानी लगा लगा कर यदि आप मसाज कर लेते हैं तो आप मार्केट वाला फेशियल तो हमेशा के लिए भूल जाएंगे, इतना फेस पर ग्लो आएगा। तो अच्छे से मसाज करने के बाद में आपको क्या करना है, जो बचा हुआ आपको face pack अपने फेस पर यही लगाकर 10 मिनट छोड़ देना है। इसके बाद में नॉर्मल वाटर से फेस को क्लीन कर लेना है। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
पड़ी बात नहीं जाएगी।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.
पड़ी बात नहीं जाएगी। बाद में जाना कर सकते हैं।